नमस्कार, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज और आप देख रहे हैं astro Tak. आज हम बात करेंगे भाई बहन के प्यार दुलार का पर्व, महापर्व Raksha Bandhan की। देखिए, Raksha Bandhan तो भाई बहन का प्यार का त्योहार है ही, लेकिन शास्त्रों में क्या उल्लेखित है, किस तरह से रक्षा बांधें, किन बातों का ख्याल रखें। हंसी मजाक ठिठोली में कभी-कभी नियमों का उल्लंघन कर बैठते हैं। नियमों का उल्लंघन करने से Raksha Bandhan का पुण्य नहीं मिलता, बल्कि अशुभ हो जाता है, क्योंकि Raksha Bandhan एक सिद्ध मुहूर्त है भाई बहन के प्रेम को मजबूत करने का, मजबूत ही नहीं करने का। जैसे आप यज्ञ करते हो, सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हो, भगवान शिव की पूजा करते हो, ऐसी ही पूजा Raksha Bandhan है। इस दिन अगर आप नियम के साथ Raksha Bandhan करते हैं तो बड़ी बड़ी यज्ञ का पुण्य आपको और आपके भाई को प्राप्त होता है। देखिए, श्रावण मास शुक्ल पक्ष पूर्णिमा को Raksha Bandhan का पर्व मनाया जाता है। हर बहन चाहती है कि अपने भाई की कलाई पे खूब प्यार से रक्षा की डोर बांधे, और वह रक्षा की डोर भाई बहन के प्रेम को मजबूत कर दे, भाई बहन के स्नेह को मजबूत कर दे, भाई बहन के जीवन के संकटों को दूर कर दे। कुछ सावधानियां हैं। देखिए, Raksha Bandhan भद्रा, Raksha Bandhan में भद्रा का त्याग करना चाहिए। पंडित जी से जान लेना चाहिए कि भद्रा कब तक है। Raksha Bandhan के समय बहुत सारे लोग खूब हंसी मजाक करके बोल रहे हैं, फटफट फट बांध रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। प्यार से अपने भाई को पूरब की ओर मुख करके जमीन में बैठाना चाहिए, यदि वह बैठ सकता है तो, नहीं तो कोई आसन दे दें, उस आसन पे लाल या पीला कुर्सी आदि दे दें, उस पे लाल या पीला आप आसन जरूर रखें। कुर्सी पे सीधे बैठा करके Raksha Bandhan ना करें। पूजा की सामग्री की थाली आप अपने भाई के आगे रखें, अर्थात बीच में रखें, और आपका मुख पश्चिम की ओर होना चाहिए।
थोड़ा सा जल जरूर रखें Raksha Bandhan के समय, क्योंकि जल रखने से Raksha Bandhan का संकल्प हो जाता है। जल का एक छोटा सा पात्र रखें, लोटा छोटा सा हो या कुछ भी हो, क्योंकि जल यदि Raksha Bandhan के समय थाल में रहता है तो उस समय अपने भाई के हित के लिए आप जो भी सोचती हैं वह कलश निश्चित रूप से आपके भाई और आपके जीवन में उस पुण्य को, उस आपके संकल्प को पुण्य के माध्यम से दोनों को प्राप्त करा देता है। हो सके तो बिना भोजन किए Raksha Bandhan करने से यज्ञ के समान फल प्राप्त होता है। Raksha Bandhan के समय झगड़ा नहीं करना चाहिए, भूल के भी। बहुत सारे लोग होते हैं ना, और रुपया पैसा क्या दोगे क्या नहीं दोगे, हम नहीं बांधेंगे, ये करेंगे, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि भाई आपका जो देगा उसे आप ले लें। Raksha Bandhan के बाद आप अपने भाई से डिमांड कर सकती हैं कि भैया हमने रक्षा बांधी है, मुझे ये चाहिए, आपका भाई जरूर देगा। लेकिन Raksha Bandhan के समय आप, आप जो है कोई चीज़ की याचना करके रक्षा बांध रहे हैं तो निश्चित रूप से वह यज्ञ का फल ना होगा, आपके याचना का फल होगा। मतलब Raksha Bandhan का जो मुहूर्त है, जो पूजन का फल है, वह खराब हो जाएगा। Raksha Bandhan के स्थान को पहले जल से छिड़क करके पोछा लगा लेना चाहिए। बहनें अपने भाई के लिए कुछ मीठा मिष्ठान अपने हाथों से बना के ले आए। मार्केट का तो जो होगा वो आप जो है जरूर उनको खिलाएं, लेकिन अपने हाथ से कोई मिष्ठान बना के लाएं तो ये बहुत मंगलकारी होता है, शुभकारी होता है। आजकल मार्केट में तमाम रंग बिरंगी सोने चांदी हीरे जवाहरात की राखी आई है, इसे आप अपने भाई को बांधती भी हैं। लेकिन शास्त्र क्या कहता है, कच्चे सूत की राखी से ही यज्ञ का पुण्य फल प्राप्त होता है। अपने भाई को चाहे सोने की राखी बांधें, चाहे चांदी की राखी बांधें, चाहे हीरे की राखी बांधें, चाहे कागज और प्लास्टिक की राखी बांधें, कोई हर्ज नहीं। लेकिन Raksha Bandhan के पहले आप कच्ची मौली जो हाथ में बांधने वाली मौली है उसको पहले अपने भाई के हाथ में बांध दें। यह Raksha Bandhan का मुहूर्त हो गया। इसके बाद आप अपने भाई को जिस तरह की राखी बांधना है बांधें। इससे यज्ञ का, इस Raksha Bandhan का पुण्यफल प्राप्त होगा। Raksha Bandhan के बाद निश्चित रूप से बहन को भाई कुछ उपहार देते हैं और जरूर देना चाहिए। जिस जो है जैसा समर्थवान भाई हो उस तरह से उपहार दे सकता है और खूब प्रेम से भाई को अपने बहन के साथ बैठ करके भोजन करने से भी यज्ञ पूर्ण होती है। आशा है आप Raksha Bandhan में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, अच्छी तरह से समझ चुके होंगे। मित्रों, कार्यक्रम अच्छा लगा है तो औरों के लिए शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।